हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। तो आज मैं आप सभी लोगों को समीकरण बनाना सिखाऊंगा, आप लोग ध्यान से समझेंगे। जब दो समीकरण एक साथ दिए हों तो उनको कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे देखिए x प्लस टू वाई बराबर सात, ये आपका पहला समीकरण है। टू एक्स प्लस वाई बराबर फाइव, ये आपका दूसरा समीकरण है। दोनों को क्या आपको साथ में सॉल्व करना है, तो pratisthapan vidhi के द्वारा आपको बताऊंगा, आप लोग ध्यान से समझिएगा। जब ऐसा समीकरण दिया हो तो सबसे पहले देखना है, जैसे यहाँ पर टू एक्स लिखा हुआ है तो इसको भी आपको क्या टू एक्स बनाना पड़ेगा। और यहाँ पर अगर टू वाई लिखा है तो इसे भी आप टू वाई बनाएंगे। यानी अगर आपको y का मान निकालना है तो आपको x को क्या बराबर करना पड़ेगा, अगर x का मान निकालना है तो आपको y के मान को बराबर करना पड़ेगा। चलिए यहाँ पर जैसे मैंने आपको y का मान निकालता हूँ पहले, तो यहाँ पर देखिए टू एक्स लिखा हुआ है तो इसे भी टू एक्स बनाने के लिए क्या इसमें हम दो से गुणा करेंगे, फिर इसमें भी दो से गुणा करेंगे, फिर इसमें भी दो से गुणा करेंगे। जैसे यहाँ पर अगर मैं दो से गुणा कर दूं तो ऊपर कितना हो जाएगा आपका, यहाँ यक्स में गुणा करूंगा तो कितना हो जाएगा टू यक्स हो जाएगा। फिर दो से टू वाई में गुणा करूंगा प्लस कितना हो जाएगा फोर वाई हो जाएगा। सात में दो से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए टू एक्स पहले से ही है तो टू एक्स लिखेंगे, प्लस वाई है तो प्लस वाई लिखेंगे, यहाँ पर बराबर क्या है पाँच है तो बराबर पाँच लिखेंगे। अब आपको देखिए क्या करना है, जहाँ पर प्लस का चिन्ह है वहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाना है, और जहाँ पर माइनस का चिन्ह रहेगा वहाँ पर प्लस का चिन्ह लगाना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए प्लस है तो यहाँ पर हम माइनस का चिन्ह लगाएंगे, यहाँ पर प्लस है यहाँ पर भी माइनस का चिन्ह लगाएंगे, यहाँ पर भी प्लस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ पर प्लस का चिन्ह लिखा नहीं है तो इसका मतलब मत समझिएगा कि यहाँ प्लस का चिन्ह नहीं है, वो अगर कोई भी चिन्ह ना लिखा हो तो समझ लीजिएगा वो अब गिनती क्या है प्लस में है। अब यहाँ पर देखिए टू एक्स है, यहाँ पर भी टू एक्स है, क्या माइनस में है तो ये आराम से क्या जाएगा कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए प्लस फोर वाई है, यहाँ पर माइनस वाई है, तो चार वाई में से एक वाई घटाएंगे कितना हो जाएगा थ्री वाई हो जाएगा, कितना थ्री वाई। अब यहाँ पर देखिए बराबर का चिन्ह लाएंगे, चौदह में से पाँच घटाएंगे कितना हो जाएगा आपका नौ आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए थ्री वाई बराबर नाइन आ चुका है, तो यहीं से नौ को आप काट सकते हैं, तीन एक के तीन हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। वाई बराबर आपका कितना आ चुका है थ्री आ चुका है। यक्स का मान कैसे निकलेगा वो आप लोग ध्यान से समझिएगा। जहाँ पर y है वहीं पर अब आपको तीन लिख देना है। जैसे आप इस पहले समीकरण में या तो रखकर आप x का मान निकाल सकते हैं, या आप दूसरे समीकरण में y का मान रखकर x का मान निकाल सकते हैं। चलिए जैसे मैं यहाँ पर चलिए पहले समीकरण में रख के आपको बताता हूँ। यहाँ पर x है तो x का मान निकालना है तो x लिखेंगे, प्लस का चिन्ह आएंगे, यहाँ पर दो है और y की जगह पर आपको क्या तीन रखना है, क्यों क्योंकि y बराबर थ्री आया है। तो यहाँ पर जब अगर आप थ्री रख देंगे तो टू इंटू थ्री हो जाएगा, दो तीन कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, यानी छः लिखेंगे, बराबर क्या है सात है तो सात लिख लेंगे। अब देखिए यक्स बराबर क्या हो जाएगा सात माइनस, यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो ये बराबर के साइड में आएगा माइनस हो जाएगा, क्या माइनस छः हो जाएगा।
तो यक्स बराबर आपका कितना आ जाएगा, सात में से छः घटाएंगे एक आ जाएगा, यानी यक्स का मान आपका एक निकल कर आया है, वाई का मान थ्री निकल कर आया है। यही फाइनली आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये चलिए एक प्रश्न और आपको समझाता हूँ, इसी टाइप का रहेगा, जिन लोगों को नहीं समझ में आया वो भी क्या आसानी से समझ जाएंगे। आपका देखिए अगला सवाल है two x plus five y बराबर क्या है, बारह, ये आपका पहला समीकरण है। Four x plus nine y बराबर क्या है, बाईस है, ये आपका दूसरा समीकरण है। इन दोनों को आपको क्या सॉल्व करना है, तो यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर टू है, अगर आप y का मान निकालना चाहें तो x के मान को आपको बराबर करना है। यहाँ पर फोर एक्स है, यहाँ पर टू एक्स है, अगर हम इनमें दो से गुणा कर दें तो ये भी क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। तो चलिए इसमें हम गुणा करके इसका मान बराबर कर लेते हैं। तो कितना हो जाएगा, इन सब में क्या आपको दो से गुणा करना पड़ेगा। तो ऊपर अगर हम इसमें दो से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। फिर इसमें भी गुणा करेंगे जब दो से दो पंचे कितना हो जाएगा, दस वाई हो जाएगा, बराबर आपका कितना, इसमें भी दो से गुणा करेंगे बारह दूना कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। नीचे आपका फोर एक्स है, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं करेंगे, प्लस नाइन वाई है तो नाइन वाई लिखेंगे, बराबर आपका कितना है, बाईस है, तो यहाँ पर बाईस लिख लेंगे। अब आप क्या करेंगे, जहाँ पर प्लस का चिन्ह है वहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देंगे। यहाँ पर देखिए प्लस है, यहाँ पर भी माइनस हो जाएगा। अब फोर एक्स है, यहाँ पर भी फोर एक्स है, ये कैंसिल हो जाएगा। Ten y minus nine y है, तो जब दस वाई में से एक वाई घटेगा कितना बचेगा, एक वाई बचेगा, यानी वाई लिख देंगे। बराबर आपका चौबीस में से बाईस घट जाएगा, कितना आ जाएगा आपका, दो आ जाएगा। तो y का मान आपका कितना निकल कर आया है, दो आया है। अब आप x का मान कैसे निकालेंगे, पहले समीकरण में जहाँ पर y है वहाँ पर दो लिख देंगे तो x का मान निकल जाएगा। कैसे, जैसे यहाँ पर टू एक्स है तो यहाँ पर आप टू एक्स लिखेंगे, यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो प्लस लिखेंगे। अब यहाँ पर देखिए फाइव वाई है तो y की जगह पर आपको क्या दो रखना है, तो पाँच दूना कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, बराबर आपका कितना है, बारह है तो बारह लिखेंगे। अब आप देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, टू एक्स बराबर आपका कितना हो जाएगा, दस, यहाँ प्लस में तो बराबर किस साइड में आएगा, माइनस हो जाएगा, यानी बारह माइनस आपका कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए टू एक्स बराबर आपका कितना आ जाएगा, बारह में से दस घटाएंगे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। दो से दो क्या हो जाएगा, आराम से कैंसिल हो जाएगा, यानी यक्स बराबर आपका कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। यक्स का मान कितना निकल कर आया है, एक आया है, वाई का मान कितना निकल कर आया है, दो आया है। यही फाइनली आपके क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे। आपका लास्ट प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है, इसे आप समझने का प्रयास कीजिएगा। यक्स माइनस वाई बराबर छः लिखा है, यक्स प्लस वाई बराबर माइनस अठारह लिखा हुआ है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यक्स का भी मान बराबर है, यहाँ पर भी यक्स है, यहाँ पर भी यक्स है। यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर भी वाई है, यहाँ पर भी वाई है, तो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस पहले से, तो इसको आप आसानी से काट सकते हैं। यहाँ पर माइनस और प्लस लगाने की आवश्यकता नहीं है नीचे। तो चलिए इसको मैं काट देता हूँ, वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है। तो यहाँ पर एक्स, यहाँ पर एक्स बचेगा, कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। टू एक्स बराबर आपका कितना आएगा, यहाँ पर माइनस अठारह, यहाँ पर छः है, तो क्या होगा, माइनस और प्लस हमेशा माइनस होते हैं, यानी घट जाएगा।
तो आपका कितना आ जाएगा, माइनस बारह आ जाएगा। दो से आप बारह को काटेंगे, दो के दो, दो छंग बारह होता है। यक्स बराबर आपका कितना आया है, माइनस छः आया है। अब अगर y का मान निकालना हो तो आप चाहे तो पहले समीकरण में रख दें, चाहे या दूसरे समीकरण में रख कर निकाल सकते हैं। चलिए पहले समीकरण में रख कर देखता हूँ। यक्स बराबर माइनस छः आया है तो यक्स की जगह पर आपको क्या माइनस छः रखना है। इसके बाद माइनस वाई है तो माइनस वाई लिखेंगे, बराबर आपका कितना है छः है तो यहाँ पर छः लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर माइनस वाई है, क्या माइनस वाई बराबर आपका कितना हो जाएगा, सिक्स है। इस माइनस छः को बराबर किस साइड में लाएंगे, क्या हो जाएगा, प्लस छः हो जाएगा। अब आगे देखिए क्या होगा, माइनस वाई बराबर आपका कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। छः धन छः कितना होगा, बारह होगा। तो माइनस वाई बराबर बारह आया है। यहाँ पर देखिए इस साइड माइनस है, इस साइड प्लस है। अगर हम y बराबर क्या लिख देंगे, तब बारह लिख देंगे। Y बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बारह। ये कैसे होगा, यहाँ पर भी हम क्या माइनस में माइनस वाई में माइनस से गुणा करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब बारह में अगर हम माइनस से गुणा करेंगे तो प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। आप सीधे से समझिएगा, अगर यहाँ माइनस है यहाँ पर प्लस है तो आप क्या करेंगे, y बराबर क्या, इसको माइनस में लिख दीजिएगा। अब तरीका मैंने आपको बता दिया किस विधि के द्वारा हो रहा है। यहाँ पर माइनस से गुणा करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस से गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस वाले से तो माइनस हो जाएगा। Y का मान आपका माइनस बारह आया है, x का मान आपका माइनस छः आया है, यही आपका फाइनली क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। मैंने आपको तीन टाइप के प्रश्न बताया, जो वीडियो को लास्ट तक देखा होगा उसे बड़े आसानी से समझ में आया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।